सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हो कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए कुछ ऐसे बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर के आई हूँ जो स्नातक कक्षाओं में होने वाले राष्ट्र गौरव के प्रश्न पत्र में अक्सर पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर बताए गए क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इस तरीके के क्वेश्चन अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आते हैं, तो इसलिए आप सब वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, अगर इसी तरीके के और भी प्रश्नों के विषय में आप जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। हमारा पहला प्रश्न यह है कि मिरेकल ट्री कहलाता है, अर्थात क्या कहलाता है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन सुबबूल, option number two eucalyptus, option number three नीम, ऑप्शन नंबर फोर चंदन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन सुबबुल। मिरेकल ट्री सुबबुल कहलाता है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि हड्डियों तथा दांतों का मुख्य रचक कौन सा खनिज है? आपके ऑप्शंस हैं option number one iodine, option number two sodium, option number three लोहा, ऑप्शन नंबर फोर कैल्शियम। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर कैल्शियम। दांतों तथा हड्डियों का मुख्य रचक कैल्शियम है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि एनीमिया के उपचार के लिए व्यक्ति को किस विटामिन से परिपूर्ण आहार पदार्थ खिलाने चाहिए? आपके ऑप्शंस हैं option number one vitamin A से परिपूर्ण, option number two vitamin C से परिपूर्ण, option number three vitamin D से परिपूर्ण, option number four vitamin B twelve से परिपूर्ण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number one vitamin A से परिपूर्ण। अनीमिया के उपचार के लिए व्यक्ति को विटामिन ए से परिपूर्ण आहार पदार्थ खिलाने चाहिए। हमारा अगला प्रश्न यह है कि जल को प्रदूषित करते हैं, अर्थात इनमें से कौन है जिसके कारण जल प्रदूषित होता है? आपके ऑप्शंस हैं option number one protozoa, option number two जीवाणु, ऑप्शन नंबर थ्री रोगाणु, ऑप्शन नंबर फोर ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा यह सभी, ये सभी जल को प्रदूषित करते हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि किस क्रिया में पौधे सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन नंबर टू कार्बन क्रिया, ऑप्शन नंबर थ्री नाइट्रोजन क्रिया, ऑप्शन नंबर फोर खाद्य तंत्र। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन प्रकाश संश्लेषण क्रिया। जिस क्रिया के द्वारा पौधे सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं उस क्रिया को प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब लागू किया गया था? आपके ऑप्शंस हैं option number one nineteen seventy seven, option number two nineteen seventy eight, Option number three 1975, option number four 1974। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर 1974। जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 में लागू किया गया था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि नालंदा पर किसने आक्रमण किया था? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन सम्राट अशोक के पुत्र ने, ऑप्शन नंबर टू ग्यारहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी ने, ऑप्शन नंबर थ्री चीनी यात्रियों ने, ऑप्शन नंबर फोर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू ग्यारहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी ने। नालंदा पर ग्यारहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी ने आक्रमण किया था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि पाई का जन्म कहाँ हुआ था? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन चीन में, ऑप्शन नंबर टू ग्रीक में, ऑप्शन नंबर थ्री यूनान में, ऑप्शन नंबर फोर भारत में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर भारत में। पाई की खोज भारत में हुई थी। हमारा अगला प्रश्न यह है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारतीयों की उपलब्धि है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन दशमलव प्रणाली, ऑप्शन नंबर टू शून्य, ऑप्शन नंबर थ्री अंकलिपि पद्धति, ऑप्शन नंबर फोर उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त सभी। दशमलव प्रणाली, शून्य, अंकलिपि पद्धति, ये सभी भारतीयों की उपलब्धि है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि महर्षि अंगिरा ने किसकी खोज की थी? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन तांबे की, ऑप्शन नंबर टू अग्नि की, ऑप्शन नंबर थ्री लोहे की, ऑप्शन नंबर फोर जस्ते की। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू अग्नि की। महर्षि अंगिरा ने अग्नि की खोज की थी। हमारा अगला प्रश्न यह है कि रसायन विद्या का प्रवर्तक किसे माना जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन आत्रेय को, ऑप्शन नंबर टू पतंजलि को, ऑप्शन नंबर थ्री पाणिनि को, ऑप्शन नंबर फोर चरक को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन आत्रेय को। रसायन विद्या का प्रवर्तक आत्रेय को माना जाता है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि आधुनिक खगोल शास्त्र को किसने शुरू किया था? आपके ऑप्शंस हैं option number one Ptolemy, option number two Ferrel, option number three Newton, option number four Galileo. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर गैलीलियो। गैलीलियो को आधुनिक खगोल शास्त्र का पिता माना जाता है। इन्होंने ही आधुनिक खगोल शास्त्र की शुरुआत की थी।
फ्रेंड्स, ये थी जानकारी कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। उम्मीद करते हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।